नमस्कार स्टार अभी तक चैनल में आपका स्वागत है खबर लगातार हो रही बारिश के कारण मिजा चौकी समेत आसपास के क्षेत्र में जलमंग हो जाने से क्षेत्रवासियों को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है मिजा चौकी भोरी जोर मुख्य सड़क के बीच उपर बंधा के पास गोड़ा जिला को जोड़ने वाली मिजा चौकी सड़क अब मौत का खवाँ बन चुका है लगातार बारिश होने से पहाडों का पानी सीधे सड़कों पर उतर जाता है जिससे क्षेत्रवासियों के साथ साथ रहागीरों को जान जोखिम में डालकर इस सड़क से गुजरना पड़ रहा है सड़क बिहार और जार्खन के साथ साथ तीन जिलो भागलपुर, साहिब गंज और बोड़दा को जोड़ने वाली मुख्य सड़क है हाला की पानी छोटने के बाद डाइवर्शन को बना दिया गया है लोगों को राहत मिली है देखी क्या कहते हैं ग्रामीन अपना मन से काम करता है जो जरूरी उसको कर भी नहीं करता है मिल्जा चुटे से भागईया गोटा जोड़ती है भागलपुर भी जाती है अरेक साल की समस्या इस साल बहुत जाता हो गया देखी रहें पूल है तोड़ दिया है बनाने का चकानी नहीं है यह कुछ दिन पहले भी हुआ था दस बंदा दिन एक मेना पहले मेरा नाम सुरेश है प्रबंदा करने वाले है यह जो पूल आप देख रहे हैं इस पूल में हमेशा समस्या रहता है इधर पहाड का पानी हमेशा आ जाता है और यह पूल दूख जाता है पहले भी इसके पहले डाइप्रेशन में काफी समस्या का समना करना पड़ा हम लोग जैसे स्कूल से आते हैं या स्कूल वाले बच्चे होते हैं आम जनता को भी काफी दिक्कत होता है इसलिए प्रसासन को इसमें पूरा ध्यान देना चाहिए और यह जो रोड का निर्बान यह तो अभी साहेगोएंज गोड़ा और आगलपूर तीनों जुला को टच करते हुए आगे जाती है और अभी जो में जो जीस जगह पे यह पूल पानी से भरा हुआ है लावारब यह सबसे में जगह है मिन्स यहां से आपको दोनों तरफ कहीं भी आप आ जा नहीं सकते है आपको जैसे मुझे अभी उस्वार जाना है तो मुझे बार अपनेशन में जो जाना पड़े हैं सब्सक्राइब चाले सब्सक्राइब चाले सबस्क्राइब चाले सबस्तों मुझे झाले जाये बार अब उस्ट करता है